वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में आज मैं आपको आठवे वेतनायोग पर बहुत सारी और बहुत ही इंपोर्टेंड अपडेट्स दूँगा मैं आपको बताऊँगा कि आठवे वेतनायोग में क्या आपका फिटमेंट फेक्टर हो सकता है अपके लेबल के इसाप से क्या आपका बेसिक होगा आठवे वेतनायोग में बताऊँगा क्या फिटमेंट फेक्टर हो सकता है उस पर भी बात करेंगे और जानेंगी कि आठवे वेतनायोग का प्रपोर्जल है वो गवर्मेंट कब तक देख सकती है तब तक लागू हो सकता है क्या सारी इसमें अपडेट्स होंगे यानि एक ही वीडियो में आपके आठवे वेतनायोग पर यानि कि इर्थ सीपीसी पर सारे अपडेट्स मिल जाएंगे साथी साथ आप अपनी बेसिक पेंशन और बेसिक सैली भी देख पाएंगे अगर आठवावेतनायोग जिस हिसाब से लागू हो सकता है तो पूरा डेटेल हैं बात करेंगे इस लिए इस वीडियो को पूरा लास्तर देखीगा और अगर चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को फ्री में सब्सक्राइब जरूर करिएगा सब्सक्राइब के ब्लैक बटन को प्रेस करके साती साथ आप हुआरे वीडियो की foam के लिए लेटेस्ट इनफोर्मेशन के लिए बैल आइकन को याणी घंटे जिसमें 8 Pay Commission लिखा गा या है, दूसरे नंबर पह देख सकते हैं कितने परसेंट हाइक हुआ हो देख सकते हैं, इसाथो collect के सप्शाइब कंपर वो जिन मिन्मum Basic Cash Cast Lτά करें, जिसमें एहां पर किसाब से बड्यूतरी हुई तो सबसे पहले हम बात करते हैं 4th pay commission की, 3rd pay commission से 4th pay commission में जब हम आए तो वहाँ पर 27.6% की total बड़ोत्री हुई basic में, fitment factor वहाँ पर नहीं था, और minimum basic salary उसके बाद हुई 7500 रुपे, अब आगे चलते हैं 5th pay commission में, जब 5th pay commission आया तो 31% की यहाँ पर basic salary में बड़ोत्री हुई, fitment factor यहाँ भी नहीं था, और basic salary 7500 रुपे से बढ़ करके 2550 रुपे यहाँ पर हुई, अब बात करते हैं 6th pay commission की, इसमें बड़ोत्री हुई 54% की, और यहाँ से आप fitment factor इंट्रोडियूज हुआ, यानि कि 2250 रुपे में 1.86 का multiply करने के बाद, roughly 7.6 रुपे यहाँ पर आए यानि fitment factor ऐसा crucial role play करता है, जब आपकी basic salary जो भी होगी और एक fitment factor निकल कर आएगा, उसके बाद ही यहाँ पर आपकी total basic salary या basic pension count होगी, सबोस करिए, next की बात करते हैं, यानि कि 7th pay commission में, 7th pay commission में 14.29% की बढ़ोत्री हुई, और fitment factor अभी आपका जो present में है, वो 2.57 है, और basic salary की बात करें, तो आपकी basic salary 18,000 रुपए, और आपकी basic जो pension है, वो 9,000 रुपए, और वो आती कैसे है, आपका जो भी previous में 7,000 आपकी pay commission में था, और इसमें 2.57 का multiply जब किया गया, तो आप देख सकते कि roughly exact 18,000 नहीं आते हैं, roughly 18,000 रुपए आए, 17,500 आए, तो उसको 18,000 र हो सकता है, यो कितनी minimum basic salary, minimum basic pension हो सकते हैं, अब अब उसकी बात करेंगे, आपने देखा है, यहाँ पर 4 से 50 के commission में, आप देख सकते है, 31% का high हुआ, 6 pay commission में 54% का high हुआ, 7 pay commission में 14.29% का high हुआ, वहीं बात करते हैं, आगर 6 pay commission की, तुसमें fitment factor 1.86 रहा, वहीं 7 pay commission की बात करत हैं, तुसमें fitment factor होना चाहिए, पहले आप भी वीडियो को running में ही comment कर सकते हैं, कि आपके हिसाप सी कितना fitment factor होना चाहिए, या कितने प्रतिसत की high pension और salary में होने चाहिए, जिससे आपकी minimum basic pension और minimum basic salary हो, हम पूरा detail में चार्ट देखेंगे, आठवी तन आयोग में क्या chart हो होगा, क्या सारी updates होंगी, चार्ट हम लेकर आए, अब देख सकते हैं, यह चार्ट है, और हम इसमें fitment factor 2.528 लेकर आए, यानि fitment factor हम अगर expected बात करते हैं, इसमें कम जादा भी हो सकता है, exact यही भी हो सकता है, मैं आपको एक roughly idea दे रहा हूँ कि fitment factor 2.28 अगर हम लेकर चलते हैं कि आर्थो बेतान आयोग का proposal कब तक आ सकता है, क्या इसमें updates आएंगे, वो हम यह आपर देख लेते हैं, सबसे पहले आप देख सकते हैं, मीडिया में जो खबरे आई, उन पर बात करें थोड़ा सा, 8th Pay Commission, Central Government receives proposal expected to be unveiled in July 24, यानि कि July 24 तक Central Government एक proposal expect कर रहा है, Central Government से, आप द PC, timed with the upcoming budget for 2024, expected to be unveiled in July, the proposal aims to review and revise the basic pay, allowances, pensions and other benefits for Central Government employees and pensioners, यानि कि July 1 में जो आने वाला budget session है, उसमें इसमें बात हो सकती है, आगे आप देख सकते हैं, urgent call for the 8th Pay Commission, मीडिया स्यू गोपाल मिस्टा, Secretary of the National Council staff side of Joint Consultative Machinery, यानि JCM, for Central Government employees, has urged the government to prioritize the formation of its CPC, in a detailed letter to the Cabinet Secretary, मिस्टा हाइलाइटेड दा नीट फोर इस Commission to address the economic challenges faced by the government employees and government pensioners, तो आप देख सकते हैं कि जो NCJCM के Secretary है, मिस्टा स्यूगोपाल मुस्रा, उन्होंने गोवर्मेंट को एक लेटर लिखा है, और लेटर में आठोवेता नायूक को जल्से जल्द लाने की, जल्से जल्द फोर्म करने की बात कही गई है, क्योंकि economic जो भी challenges है, वो बहुत ज़्यादा face करने पड़ना है, government employees को, government pensioners को, अब बात करते हैं थोड़ा सा background की और क्या timing हो सकती है, आठोवेता नायूक की, उस पर भी एक बड़ी हम यहां पर discussion करेंगे, Traditionally, the Central Government Commission is formed every 10 years to evaluate and recommend changes to the pay structures, allowances and benefits of Central Government employees, incorporating necessary adjustment for inflation, यहां की आठोवेता नायूक, यह कोई Pay Commission होता है, वो उसका evolution और recommendation किये जाते हैं, उसके बेतन बत्ते और जो भी benefits होते हैं Central Government Employees और pensioners के, वो inflation की चलते हैं सब किया जाता है, The 7th Pay Commission established by the Prime Minister on February 28, 2024, implemented its recommendation starting from 1, 2016, आपको पता ही कि 7 वेतानाय को अठाथाज़वई 24 को किया गया था, जो कि 214 को किया गया था, जो कि 212, 2016 से लागू किया गया था, अब बात करते हैं, इस CPC कब से start हो सकता है, The 8th CPC's proposed to commence from 1 January 2026, यनि कि एक जो आपका आठोबेतानाय हो गया, expected है कि, एक जरवी 26, एक जनवरी 26 से इसे expect किया जा रहा है, How much the government has yet to announce the formal establishment, leaving over 1 crore central government employees and pensioners awaiting updates, आप देख सकते हैं कि, जो central government के 1 crore employees और pensioners है, वो आठोबेतानायोग का इंतिजार कर रहा है, और देखना होगा कि कब तक इसमें क्या-क्या चीज़े अपडेट होती है, Most probably chances हैं कि, जुलाई तक इसमें कोई अपडेट निकल कर आएगा, और उसके basis पर हम fitment factor के बडूतरी होने के बाद, कर्मचारियों, pensioners और family pensioners का आठोबेतानायोग का घठन हो सकता है, हम projection की बात कर रहे हैं यहापर, इसमें कोई भी बडूतरी गया कमी हो सकती है, projected है, 8 pay commission क हिसाब से अगर हम बात करते हैं यहापर, तो आप देख सकते हैं, 8 CPC, फोर level 1, 2, level 5, fitment factor की बात करें, यहापर, क्यों कि मैंने अभी previous बताया, कि fitment factor ही सबसे बड़ा role, crucial role play करेगा, आपकी pension, आपकी salary में कितनी बडूतरी होती है, तो आप देख सकते हैं, हमने level 1, level 2, level 3, level 4, level 5 के यहाँ पर table लेकर आए, इसमें 6 Pay Commission, 8 Pay Commission में कितनी basic आपकी होने जा रही है, वो अब इस table में बताने जा रहे है, तो आप सबसे पहले बात करते हैं, level 1 की, अगर आपका basic इस टाइम पर 18,000 रुपए है, तो आपका 8 Pay Commission में, fitment factor 2.28 के basis पर 41,000 रुपए हो सकता है, वह ही हम बात करें, level 3, level 1 में, आपका basic 19,100 रुपए है, तो 43,400 रुपए हो सकता है, ऐसे ही इसमें बड़ोतरी होती है, 19,700 है, तो 44,700 हो जाएगा, 20,300 है, तो 46,700 हो जाएगा, 20,900 है, तो 47,400 हो जाएगा, 21,500 है, तो 48,800 हो जाएगा, 22,800 हो जाएगा, ऐसे ही करके इसमें बड पहां से आप ये टेबल सिधा सिदा डाउवलोड कर पायेंगे आपकी जो भी basic होगी उसके इसाब से आप यए पर टेबल देख लीजिए गा और आप अपना जो भी आपका basic है जो यहां से डाउनलोड कर पायेंगे काफी बड़ी टेबल है आप इसमें 40 कोलम्स मनाएं गाएं अब बात करते हैं लेबल 2 की अगर लेबल 2 में आप अगर आते हैं और आपका अगर बेसिक जो है वो 19,900 है तो 8 पे कमीशन में आपका फिट्मेंट फेक्टर 2.28 के बेसिस पर आपका जो सैल वी बेसिक होगा वो 45, अगर बात करें आपका लेबल 2 में 20,500 है तो 8 पे कमीशन में 46,700 हो सकता है वहीं बात करें हम 21,100 अगर आपका बेसिक है तो 48,100 हो जाएगा और अगर 21,700 आपका अगर बेसिक है तो 49,500 रुपे आपके बेसिक होने की पोसिबिल्टीज है वहीं आप अगर टेबल को इसको द लेबल 3 की बात करें अगर आपका लेबल 3 में जो ग्रेट पे वो दोचार रुपे है अप देख सकते हHIशन में बेसिक अगर आपका 21,700 रुपे हैं तो 49,500 रुपे यहां पर आपका बेसिक हो सकता है यहीं बात करें है अगर मापका बnewकर 22,400 रुपे है तो 21,100 रुपे पक से 23,100 रुपे स्का बेसिक है तो 50000 700 रुपे को सकता है लेवल थ्रे में तो तो 5300 यहां पर हो सकता है, फिर से अगर हम बात करें, 24500 तो 5900 आपका यहां पर basic दिखाई दे रहा है, बात करें फिर से लेवल 4 जो की grade पर होता है 2400, इसमें अगर हम बात करें, तो 7 CPC में basic start होता है 2500 से, तो 8 पर बेतन आयूग में 2800 grade पर होने के बाद, अगर आपका basic तो 6300 की बात करें, अगर आपका basic की बात करें 2700 आगर आपका basic होता है, तो आपका fitment factor 2.8, 2.28 के basis के बाद, 6800 रुपए यहां पर पड़ोती हो सकती है, अगर आपका basic 27900 रुपए है तो इसमें 36600 रुपए और आपका basic 28700 रुपए है तो 65400 रुपए आपकी basic होने की पूरी-पूरी possibilities बताई जा रही है, अगर हम level 5 की बात करें जिसका grade 2800 होता है, अगर 7CPC में starting level 5 में 7CPC है, 29200 होने के बाद 66600 रुपए यहां पर हो सकता है, वहीं अगर 300 है आपका basic तो 68600 रुपए हो सकता है, और 31100 रुपए है तो 70700 रुपए हो सकता है, 31900 रुपए अगर आपके basic है तो 22700 रुपए हो सकता है, 32900 रुपए हो सकता है, तो आपका 75000 रुटल बेसिक हो सकता है, और वहीं बात करें, 33900 रुपए अगर आपका basic है, तो 77300 रुपए आपका basic होने की आपर आपको बेता नयाग में possibilities जताई जा रही है, यह बहुत अच्छी टेबल है, फिट्मेंट फेक्टर यह 2.28 के बेसिस पर है, और अगर फिट्मेंट फेक्टर बदलता है, तो आपकी basic पे भी बदल सकती है, लेकिन expected है कि अगर 2 तक या 2.57 तक भी अगर इसमें बड़ोतरी होती है, तो पेंसन काफी बड़ोतरी हो जाएगी, इसमें काफी ज़्यादा बड़ोतरी होने की बात कही जा रही है, लेकिन आठो बेता नयोग में देखना होगा कि क्या fitment factor रहता है, आप भी हमें कमेंट क वोसमें यास लिंग देगखा, वहां से सीधा सीधा आप इसको डाउनलूद कर पाएंगे,